नक्सलियों का टीसीओसी शुरू हो गया है और इस दौरान नक्सली अपनी उपस्थिति दर्ज करवाने के लिए लगातार प्रयासरत हैं और आज आज के दिन नक्सलियों ने बस्तर के अलग अलग इलाकों में बड़ी घटनाओं को अंजाम देने की कोशिश की है, जिसमें कहीं उन्होंने कैंप पर ही धावा बोल दिया तो कहीं एसपी के मार्ग पर उन्होंने आईडी बम प्लांट कर रखा था तो कहीं एक नगर सैनिक की हत्या भी की है। नमस्कार, मैं विकास तिवारी हूँ और आप Bastar Talkies देख रहे हैं। Bastar Talkies में आज हम आपको बस्तर संभाग के अलग अलग इलाकों में हुई नक्सल घटनाओं की जानकारी देंगे। और नक्सल घटनाओं की जानकारी में सबसे पहले आपको बताएँ कि आज सुबह के लगभग साढ़े छः बजे सुकमा जिले के एलमागुंडा में, जहां पर एक नया सीआरपीएफ कैंप की स्थापना की गई है और वहां आज सुबह लगभग साढ़े छः बजे माओवादियों ने कैंप पर ही हमला बोल दिया। लगातार फायरिंग की और उनके जो देसी हैंड ग्रेनेड हैं उसे भी दागा और इस दरमियान लगभग आधे घंटे से अधिक समय तक मुठभेड़ चली। अचानक जब कैंप पर नक्सलियों ने धावा बोला और फायरिंग करने लगे तो जवानों ने भी मोर्चा लिया और मोर्चा लेने के बाद इधर से भी फायरिंग हुई। दोनों तरफ से लगभग आधे घंटे तक रुक रुक कर फायरिंग होती रही। एचई भी दागे गए। इस दरमियान तीन जवान घायल हो गए सीआरपीएफ के, जिसमें प्रधान आरक्षक है हेमंत चौधरी, आरक्षक है बसप्पा और एक और आरक्षक है ललित बाघ। बस्तर आईजी ने इनकी जानकारी देते हुए बताया कि तीनों ही आरक्षकों को जब वो घायल हो गए तो एलमागुंडा से ही रायपुर के लिए हेलीकॉप्टर से रिफ़र किया गया ताकि उनका बेहतर इलाज किया जा सके। लेकिन ये बड़ी घटना है और आप माओवादियों के मंसूबों को सोचिए कि सीआरपीएफ के कैंप पर ही सीधे Attack कर दिया उन्होंने। और सीआरपीएफ को एक तरह कैंप को इसलिए इस्टेब्लिश किया जाता है कि जिस स्थान पर कैंप की स्थापना की जाए उसके आसपास के सराउंडिंग लगभग पाँच किलोमीटर के दायरे में तो माओवादी को पीछे ढकेला जा सके, लेकिन कैंप पर ही हमला कर देना निश्चित ही तौर पर चिंता का विषय है। और एलमागुंडा का इलाका आप समझ लें थोड़ा सा, सुकमा का जो मुख्यालय है उस मुख्यालय से लगभग 90 किलोमीटर की दूरी पर है। यहाँ जाने के लिए आपको काफ़ी कठिन रास्तों का सफ़र करना होगा या फिर तेलंगाना की ओर से किस्टारम आप इंटर करें तो उस ओर से भी आप एलमागुंडा जा सकते हैं। लेकिन आप देखें कि ये मैंने कुछ मैप की व्यवस्था की है, आप लोगों को हल्का सा समझा सकूं तो देखिए आपकी किस तरह से एलमागुंडा का इलाका जो है ये किसी समय माओवादियों का गढ़ हुआ करता था और बुरकापाल जैसे इलाके, चिंता गुफा जैसे थाने से जो कैंप्स हैं वहाँ से बड़े ऑपरेशन जब लॉन्च किए जाते थे तब एलमागुंडा की ओर जवानों को बड़ी संख्या में भेजा जाता था माओवादियों से मुठभेड़ करने के लिए। और एलमागुंडा की ओर जब भी माओ जो जवान है वो पहुंचते थे तो हमेशा वहाँ मुठभेड़ होती थी। माना जाता है कि हिड़मा का इलाका है ये सब और हिड़मा का दबाव काफ़ी ज़्यादा है और हिड़मा की जो कंपनी है, जो उनकी टीम है, जो कि हमेशा ऑटोमेटिक वेपन्स के साथ रहते हैं, वो नक्सलियों का इलाका है जो कि जवानों के लिए एक बड़ी चुनौती है। और यही वजह है कि इस इलाके में लगातार कैंप की स्थापना की जा रही है, जिससे कि माओवादियों को बैकफुट पर ढकेला जा सके, उनके इलाकों को सीमित किया जा सके। तो ये तो जवानों की रणनीति है, पुलिस की रणनीति है, सरकार की रणनीति है, लेकिन नक्सलियों की रणनीति ये है कि कैंप लगने से उनमें ये बौखलाहट है कि उनमें उनके जो अधिकार का हिस्सा है, उनके कब्जे का जो हिस्सा है, वो जब उनके हाथ से जाता दिखा तो उन्होंने आज सीधे कैंप पर ही Attack कर दिया। जवानों को अब काफ़ी वहाँ पर सक्रिय रहना होगा और काफ़ी मतलब सावधान रहना होगा, जिससे कि दोबारा ऐसी घटना ना हो। और माओवादियों के मंसूबे इससे ही जाहिर हैं और टीसीओसी के दौरान वैसे भी माओवादी बड़ी घटनाओं को अंजाम देते ही हैं। दूसरी बड़ी घटना आज होते होते बाल बाल बची। दरअसल हुआ ये कि अचानक आ, सोशल मीडिया में और कुछ मीडिया में भी ये फ्लैश होने लगा कि नारायणपुर के जो एसपी हैं सदानंद कुमार, उनके काफिले पर ही हमला कर दिया गया है और उनके काफिले में एक बम ब्लास्ट कर दिया गया जिसमें उनकी गाड़ी बाल बाल बच गई। हालांकि कुछ समय के बाद Bastar आईजी ने इस पूरे मामले पर से खुलासा करते हुए बताया कि आज जो नारायणपुर के एसपी हैं सदानंद कुमार और वहाँ एक आईपीएस हैं अक्षय कुमार, जो कि अभी नक्सल एएसपी हैं, ये दोनों का दौरा था कड़ेनार और कड़ेमेटा की ओर और इसी इलाके में माओवादियों ने प्रेशर बम लगा रखा था। जब भी ऐसे इलाकों पर कोई बड़ा अधिकारी या नेता जब भी Bastar के अंदरूनी इलाकों में गुजरता है तो उसके पहले आरओपी पार्टी लगाई जाती है। आरओपी मतलब रोड ओपनिंग पार्टी। इसमें जो जवान होते हैं उस मार्ग में डिमाइनिंग करते हैं और मार्ग की जांच करते हैं कि जिस इलाके से बड़े अधिकारी गुजरने वाले हैं वहाँ माओवादियों ने कोई एम्बुश तो नहीं लगा रखा है या इस तरह की कोई घटना को अंजाम देने की फिराक में तो नहीं है। और इसी जांच पड़ताल में उन्हें कड़ेनार और कड़ेमेटा के बीच में माओवादियों के द्वारा लगाया गया एक प्रेशर बम बरामद किया गया। हालांकि प्रेशर बम को सुरक्षित तरीके से डिफ्यूज़ तो नहीं किया जाता, उसे ब्लास्ट कर दिया जाता है। तो इस बम को भी सुरक्षित तरीके से ब्लास्ट कर दिया गया और ब्लास्ट करने के बाद फिर जो एसपी हैं वो कड़ेमेटा की ओर गए और कड़ेनार की ओर गए और अपना जो भी दौरा था वो कंप्लीट करके वापस आए। दोपहर तक ये घटना हुई थी कि देर शाम जो है कांकेर ज़िले में कांकेर ज़िले में माओवादियों ने फिर एक घटना को अंजाम दिया। कांकेर ज़िले से लगभग मुख्यालय से 20 किलोमीटर की दूरी पर एक गुमझीर करके एक गांव है, वहां पर मुर्गा बाजार लगा हुआ था, मेला लगा हुआ था। वहां एक नगर सैनिक पहुंचा हुआ था जिसका नाम संजय कुंजाम है। और आपको बताऊं कि माओवादी हमेशा से ही इस फिराक में रहते हैं कि जब भी वो किसी को टारगेट में रखते हैं या जो जवान हो तो उनके निहत्थे होने या अकेले होने के इंतज़ार में रहते हैं और जब भी उन्हें मौका मिलता है तो वो उस मौके को नहीं छोड़ते और तत्काल उसका फ़ायदा उठाते हुए जवान पर Attack करते हैं। और यही घटना उन्होंने कांकेर के इस गुमझीर इलाके में भी की है, जहां उन्होंने संजय कुंजाम जो कि नगर सैनिक हैं और उनकी पदस्थापना कांकेर ज़िले में ही है, कांकेर मुख्यालय में, जब वो मेला देखने गए हुए थे अपने दोस्तों के साथ मुर्गा बाजार में, उसी दौरान माओवादियों की स्मॉल एक्शन टीम जो होती है जिसमें दो से तीन की संख्या में माओवादी ग्रामीण वेशभूषा में पहुंचते हैं वो पहुँची हुई थी और सबसे पहले बताया जा रहा है, जो कुछ प्रत्यक्षदर्शियों ने बताया कि सबसे पहले उस जवान को कनपट्टी में सटाकर गोली मार दी गई और फिर उसके शरीर पर कुल्हाड़ी से भी वार किया गया। तो इस तरह से आज Bastar के अलग अलग इलाकों में तीन बड़ी घटनाएँ हुई हैं।
मैं इस वक्त मौजूद हूँ जिला मुख्यालय से तकरीबन 25 किलोमीटर दूर गुमझिर गाँव में, जहाँ तकरीबन अब से एक घंटा पहले नक्सलियों ने एक नगर सैनिक की हत्या कर दी है। यहाँ पर आज मेला लगा हुआ था, मुर्गा बाजार में बड़ी संख्या में लोग मौजूद थे। एक नगर सैनिक का जवान जो कि कांकेर का है, जो कि कांकेर से तकरीबन चार किलोमीटर दूर व्यास वगैरह गाँव का बताया जा रहा है। ये जवान जो है इस मुर्गा बाजार में आया हुआ था। इसी बीच चार से पांच Naxali यहाँ पहुंचे, पहले जवान को गोली मारी, उसके बाद उसे कुल्हाड़ी से भी मारा गया है। जवान का शव यहाँ पर पड़ा हुआ है, आप देख सकते हैं। अब से तकरीबन एक घंटे पहले की ये घटना बताई जा रही है और इस एक घंटे में ही कांकेर से मीडिया की टीम यहाँ पर पहुंची है। बड़ी घटना है क्योंकि कुछ दिन पहले ही यहाँ पर, यहाँ से तकरीबन पाँच किलोमीटर दूर नक्सलियों ने पांच गाड़ियों में भी आग लगाई थी और पंद्रह दिन के भीतर में एक दूसरी बड़ी घटना पुलिस के लिए खुला चैलेंज नक्सलियों का कि जिला मुख्यालय से इतने नज़दीक जो है नक्सली इस तरीके का उत्पात मचा रहे हैं और पुलिस आखिर मौन क्यों है? क्यों पुलिस का सूचना तंत्र इतना कमज़ोर पड़ गया है कि मुख्यालय के इतने नज़दीक नक्सली मौजूद हैं, लेकिन इसकी सूचना पुलिस तक नहीं पहुंच रही है और लगातार नक्सली इस इलाके में उत्पात मचाते जा रहे हैं। आप मेरे पीछे भी देख सकते हैं ग्रामीणों की भीड़ है, काफ़ी दहशत है लोगों में। यहाँ पर जो मेला लगा हुआ था, जो व्यापारी हैं वो एक एक कर कर अब यहाँ से निकल रहे हैं। काफ़ी दहशत उनके अंदर भी है। गांव में तो दहशत मची हुई है, साथ ही जो व्यापारी यहाँ पर आए थे मेले में शामिल होने, उनमें काफ़ी दहशत है। जितनी जल्दी हो सके अपना सामान समेट कर यहाँ से निकलने की कोशिश वो कर रहे हैं। सन्नाटा यहाँ पसरा हुआ है, पुलिस अब तक पहुंची नहीं है। देखते हैं पुलिस कब तक यहाँ पहुंचती है। हालांकि रात में पुलिस का यहाँ पहुंचना भी काफ़ी मुश्किल है क्योंकि ये धुर नक्सल प्रभावित इलाका है। लंबे समय से यहाँ पर शांति थी, लेकिन पीछे पिछले पंद्रह दिनों में जिस तरीके से नक्सलियों ने अपनी मौजूदगी दर्ज कराई है वो पुलिस के लिए बेहद चिंता का विषय है।
तो इस तरह से तीन बड़ी घटनाओं को अंजाम देने की कोशिश माओवादियों ने Bastar के अलग अलग इलाकों में किया है। हालांकि Bastar आईजी का कहना है कि टीसीओसी का समय है और ऐसे में जवानों को विशेष निर्देश दिया गया है कि पूरी सावधानी पूर्वक वे अंदरूनी इलाकों में सर्चिंग पर जाएं और प्रोटोकॉल का पूरी तरह से पालन करें और ऐसा कोई भी मौका ना दें जिससे कि माओवादी किसी बड़ी घटना को अंजाम दे पाएँ। तो आज के Bastar की ये कहानी थी, आज के Bastar की अपडेट, ये जानकारी थी। मुझे लगा कि इस जानकारी से भी मुझे अपने दर्शकों को अपडेट कर देना चाहिए। और टीसीओसी का समय है, इस समय जवानों को काफ़ी सतर्क रहना पड़ता है और Bastar के अंदरूनी इलाकों में तो तू डाल डाल में पात पात वाली स्थिति है। कभी जवान भारी पड़ते हैं माओवादियों पर तो कभी माओवादी जवानों की कमजोरी का फ़ायदा उठाते हुए उन पर Attack करते हैं। लगातार प्रतिदिन खून तो Bastar में बह ही रहा है और Bastar की यही कहानी हो गई है। तो Bastar की ऐसी अलग अलग कहानियों को जानने के लिए अगर आपको लगता है तो आप Bastar Talkies को सब्सक्राइब कर सकते हैं और Bastar Talkies के फेसबुक पेज पर भी आ सकते हैं। धन्यवाद।